अगर कभी आपको कम समय में कुछ क्रिस्पी, टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता बनाना हो तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। आप इस रेसिपी को मुश्किल से मुश्किल पाँच से सात मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम रेडी करेंगे आलू की फिलिंग। तो इसके लिए गैस पर रखेंगे पैन और उसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे तीखे के लिए हरी मिर्च। तो मैं सात हरी मिर्च को बारीक कट करके डाल रही हूँ, क्योंकि हरी मिर्च ये थोड़ा कम तीखा है, इसलिए मैं हरी मिर्च की क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा रखी हूँ। आप अपने अनुसार इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे ही हरी मिर्च भुन जाएगा इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ के प्याज को रफली चॉप करके। प्याज को भी हम अच्छे तरीके से भून लेंगे। मैं यहाँ आलू का मसाला अपने तरीके से बना रही हूँ। अगर आपको आलू की फीलिंग आती है चटपटी सी बनाने तो आप अपने तरीके से भी बना सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे प्याज को भूनने के बाद बेसिक से मसाले जो हर घर में होते हैं, जैसे कि एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा तीखा वाला लाल मिर्च डाल रही हूँ और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे। मसाला को भूनते समय गैस का फ्लेम लो रखें ताकि तेल में मसाला जले नहीं, अच्छे तरीके से भुन जाए, इसीलिए गैस का फ्लेम लो रखें। जैसे ही मसाला अच्छे तरीके से भुन जाएगा इसमें हम डाल देंगे उबले हुए आलू। तो पाँच कच्चे आलू को मैं अच्छे तरीके से उबाल के इसके छिलकों को हटा ली हूँ और थोड़ा सा बस मैश कर ली हूँ और इसी मसाले के साथ आलू को भी हम अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। आलू को अच्छे तरीके से मैश करने के बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और थोड़ा सा मैं यहाँ डाल रही हूँ चाट मसाला ताकि थोड़ा सा ये चटपटा हो जाए, खाने में थोड़ा सा टेस्टी लगे। अच्छे तरीके से सभी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद एक मिनट के लिए इसे अच्छे तरीके से भून लेंगे और ये हमारी चटपटी सी आलू की फिलिंग रेडी हो चुकी है। इसे हम प्रॉपर अच्छे तरीके से ठंडा कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें चाहिए ब्रेड। तो मैं यहाँ सात से आठ ब्रेड का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने अनुसार ब्रेड यहाँ ले सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन याद रहे कि आप यहाँ फ्रेश ब्रेड का इस्तेमाल कीजिएगा, ज़्यादा पुराना ब्रेड आप यहाँ इस्तेमाल ना करें, नहीं तो बहुत जल्दी ब्रेड टूट जाता है। अब कटोरी से लेके इसके किनारों को थोड़ा थोड़ा सा हम कट कर लेंगे। ज़्यादा हम ब्रेड को वेस्ट नहीं करेंगे, बस थोड़ा थोड़ा ही हम इसे कट करेंगे और चाकू से बस बिल्कुल सेंटर से हम इसे कट करके दो पार्ट में कर लेंगे। देखिए कितना आसान है, आप एक बार ध्यान से देख ले, बहुत आसानी तरीके से आप इसे कर सकते हैं। और इसी तरीके से मैं यहाँ सारे ब्रेड को काट के रेडी कर लूँगी। और देखिए मैं यहाँ सारे ब्रेड को काट के रेडी कर ली हूँ। थोड़ा सा ये ब्रेड जो कटोरी में बचा हुआ है बस मैं इसी काट के अलग की हूँ। अब चलिए अब एक बाउल में मैं ली हूँ पाँच चम्मच के करीब मैदा। आप गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं या फिर बेसन भी ले सकते हैं, लेकिन मैदा से ये थोड़ा टेस्टी बनता है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका एकदम पतला सा स्लरी बना के हम रेडी करेंगे। ज़्यादा गाढ़ा ना बनाए, देखिए कितना पतला मैं इसे बना के रेडी की हूँ। बस चम्मच अच्छे तरीके से कोट हो जा रहा है, बस इतना ही आप इसका गाढ़ा बैटर बना के रेडी करें। इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं और इससे ज़्यादा पतला भी ना बनाए। अब ब्रेड को ले लेंगे और इसके बीच में इस तरीके से आलू की फिलिंग को चारों तरफ अच्छे तरीके से और एकदम बराबर लेवल में हम लगा के इसको रेडी करेंगे। देखिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ बिल्कुल इसी तरीके से आप रेडी करें। एक ब्रेड से आप एक ही नाश्ता बना सकते हैं। दो कट लगाने से इसका मतलब ये नहीं कि दो नाश्ता बनेगा, बस एक ही बनेगा।
और देखिए कितने अच्छे तरीके से मैं यहाँ आलू की फिलिंग लगाई हूँ। आप भी इतना ही थिक आलू की फिलिंग लगा के रेडी कीजिएगा। सभी ब्रेड को हम इसी तरीके से असेंबल कर लेंगे। अब नाश्ता बनाने के नेक्स्ट प्रोसेस में अब हमें चाहिए यहाँ ब्रेड क्रम्स। अगर आपके पास मार्केट का ब्रेड क्रम्स नहीं है तो आप दो ब्रेड को मिक्सर के जार में पीस के भी ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ मार्केट का ब्रेड क्रम्स इस्तेमाल कर रही हूँ। बस एक पीस को उठाएँगे, अच्छे तरीके से मैदे के स्लरी में इसे डिप करेंगे, फटाफट कीजिएगा। और देखिए ये टूटता बिल्कुल भी नहीं, ये टूटा इसलिए है कि कट करते समय ही चाकू से लग गया था इसलिए टूट गया। तो आप जब ब्रेड को कट करें तो थोड़ा ध्यान से कट करें, नहीं तो इस तरीके से मैदे के स्लरी में डालने के बाद ये टूट सकता है। और देखिए इसे अच्छे तरीके से हम ब्रेड क्रम से कोट कर देंगे। एक बार और मैं दिखा देती हूँ, देखिए किस तरीके से आपको मैदा की स्लरी में इसे डिप करना है। एकदम फटाफट से मतलब मैदा के स्लरी में डिप कीजिएगा और उठा के अच्छे तरीके से इसे हम ब्रेड क्रम से कोट कर देंगे। चारों तरफ अच्छे तरीके से आप इसे कोट कर लें। सभी को बना के एक ही बार में इसी तरीके से आप रेडी कर लें। अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए गैस पर रखेंगे तेल। तेल अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए, ठंडा तेल में आप इसे बिल्कुल भी ना फ्राई करें। तेल अच्छे तरीके से गर्म हो और गैस का फ्लेम मीडियम रख के इसे हम अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इस नाश्ते को थोड़े से बड़े बड़े शेप में बनाई हूँ, इसीलिए कढ़ाई में एक ही बार में तीन डाल रही हूँ। आप छोटे बना रहे हैं तो पाँच से सात पीस डाल सकते हैं। और इसी तरीके से सभी को डालने के बाद गैस का फ्लेम हाई करते हुए या फिर मीडियम करते हुए इसे हम पकाएंगे। गैस का फ्लेम लो ना रख ना रखें, नहीं तो ये थोड़ा सा ऑयली नाश्ता हो जाता है। गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रखते हुए इसे हम अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर होने तक अच्छे तरीके से हम इसे फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई करते समय मुश्किल से मुश्किल आपको तीन से चार मिनट का ही समय लगेगा, इससे ज़्यादा आपको समय नहीं लगेगा। और देखिए कितने अच्छे से इनके ऊपर कलर आ चुके हैं, तो बस हम इसे निकाल लेंगे। बस हमें थोड़ा सा मैदा को ही कुक करना रहता है, इससे ज़्यादा हमें इसे किसी भी चीज़ को पकाना नहीं है। और देखिए हमारा नाश्ता बन के रेडी हो चुका है। और इसी तेल में मैं जितना भी मेरा बाकी का पीस बचा हुआ है सभी को मैं डाल के इसी में फ्राई कर लूँगी। और देखिए तेल कितना अच्छे तरीके से गर्म है, एक बार तेल को आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा, नहीं तो ये नाश्ता थोड़ा सा ऑयली बनता है। और देखिए इसी तरीके से मैं सभी नाश्ते को बना के रेडी कर ली हूँ। आप इसे टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगता है। तो अगर रेसिपी आज की पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। और देखिए इस नाश्ते में बिल्कुल भी तेल नहीं गया है, ये बिल्कुल भी ऑयली नाश्ता नहीं बनता है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा।